तो गाइस स्वागत है आप सबका आज की इस वीडियो में, जहां पर हम बात करने वाले हैं आज काफ़ी सारी अपडेट्स के बारे में। हमेशा की तरह इस वीडियो के अंदर होने वाली हैं काफ़ी सारी अपडेट्स, जहां पर WWE के बारे में, एनजेपीडब्ल्यू के बारे में, AEW के बारे में काफ़ी सारी हर कंपनी से यहां पर मैं अपडेट्स लेके आया हूं। तो वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखना और लाइक ज़रूर कर देना। तो गाइस फिर चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले ही बात कर लेते हैं आज की रॉ के बारे में। अब रॉ के बारे में ऐसा नहीं है कि मैं पूरे शो को यहाँ पर कवर करूँगा, ऐसा कुछ भी नहीं करने वाला, क्योंकि रॉ की इस टाइम पर हालत क्या चल रही है, आज का भी एपिसोड ज़्यादा कुछ खास यहाँ पर था नहीं। और मैंने यहाँ पर पोल डाला था, उसके अंदर आप लोगों ने अपना आंसर दे दिया था और आज मैंने रॉ यहाँ पर देखी भी नहीं है। लेकिन यहाँ पर एक दो चीज़ के बारे में बात करूँ जो कि मुझे बहुत ज़्यादा ख़राब लगी। सबसे पहले तो यहाँ पर जो सेना बेजलर है वो रेजिनाल्ड से हार गई, तो ये बुकिंग मुझे काफ़ी ना ख़राब लगी। मतलब पता नहीं चल रहा कि रॉ की जो क्रिएटिव टीम है किस तरीके से यहाँ पर मतलब स्टोरीज़ वगैरह लिख रही है, किस तरीके से यहाँ पर सुपरस्टार्स को बुक कर रही है। सेना बेजलर जैसी सुपरस्टार जो कि एनएक्सटी के अंदर क्या अपना रुतबा बना के चलती थी, चैंपियन थी और क्या डोमिनेटिंग एक यहाँ पर सुपरस्टार थी, और वो यहाँ पर आके रेजिनाल्ड से हार रही है। दूसरी चीज़ यहाँ पर आज जो रैंडी ऑर्टन का लुक था मुझे यहाँ पर कुछ खास लगा नहीं, पता नहीं क्यों WWE ने उनके लुक के साथ कह सकते हो थोड़े मजाक वाली चीज़ यहाँ पर कर दी है। जो रैंडी ऑर्टन का ये वाला लुक था, जो पूरी वो बियर्ड रख के आते थे, उसको देख के थोड़ा लगता था कि हाँ ये लेजेंड किलर है, कुछ मतलब देख के खतरनाक सा लगता था। लेकिन आज ऐसा लग रहा है WWE कुछ कार्टूनी कैरेक्टर बनाना चाह रही है या फिर कुछ मजाक सा उनके कैरेक्टर के साथ यहाँ पर कर रही है। वो अलग बात है यहाँ पर कि जो फैंस है वो यहाँ पर आर के ब्रो की टीम को यहाँ पर पसंद कर रहे हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि यहाँ पर जो रैंडी ऑर्टन का लुक है वो भी आप फनी तरीके से कर दो, क्योंकि हम उस टीम को पसंद कर रहे हैं तो इस वजह से कर रहे हैं क्योंकि जो रिडल है वो काफ़ी मस्ती खोर कैरेक्टर हैं और जो रैंडी ऑर्टन है वो थोड़े सीरियस टाइप के कैरेक्टर हैं। तो इस वजह से मुझे लग रहा है जो रैंडी ऑर्टन का वही वाला लुक था उनको वापस लेके आना चाहिए। मुझे तो यहाँ पर ये कुछ लुक इनका पसंद आया नहीं, बाकी आप लोग बता सकते हो कि आपको आज का आज यहाँ पर रैंडी ऑर्टन का ये वाला लुक कैसा लगा। इसके अलावा जो WWE चैंपियनशिप का मैच है वो यहाँ पर ऑफिशियल हो चुका है हेल इन अ सेल के लिए Bobby Lashley versus Drew McIntyre के बीच में इनका मैच हुआ था आज कोफी किंगस्टन के साथ, जो कि बोल सकते हैं एक बढ़िया मैच था। रॉ के ऊपर बस देखने वाली चीज़ यहाँ पर यही थी और ड्रू मैकिंटायर ने इस मैच को जीत लिया और यहाँ पर अब उनका जो मैच है वो हेल इन सेल में WWE चैंपियनशिप के लिए यहाँ पर अनाउंस हो चुका है। तो ये कुछ आज चीज़ें हमें रॉ में देखने को मिली और ये यहाँ पर कुछ हेल इन सेल का मैच यहाँ पर कंफर्म हो चुका है। अगली अपडेट के बारे में बात करें जो कि गाइस यहाँ पर AEW के बारे में, तो कल यहाँ पर उनका डबल और नथिंग आया था, जिसके बारे में अलग से तो यहाँ पर वीडियो आ नहीं पाई थी, लेकिन मैंने आपको बता दिया था कल लाइव स्ट्रीम करी थी उसके अंदर क्या कुछ रीज़न थे। लेकिन जो उनके यहाँ पर अगले पेपर व्यू होने वाले हैं उसको लेके यहाँ पर डेट्स वगैरह अनाउंस कर दी हैं AEW ने। जो अगला उनका पेपर व्यू होने वाला है ऑल आउट, और इसके साथ ही जो अगला उनका पेपर व्यू होता है नवंबर में होता है फुल गियर, तो उसको यहाँ पर डेट अनाउंस कर दी है। सबसे पहले तो यहाँ पर जो ऑल आउट है वो हमें देखने को मिलेगा पाँच सितंबर को, और यहाँ पर उसकी लोकेशन भी रिवील कर दिया जो कि होने वाला है शिकागो के अंदर। तो जैसे कि आपको पता है जुलाई से यहाँ पर लाइव इवेंट स्टार्ट होने वाले हैं, तो फिर अलग अलग सिटीज़ में इवेंट देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर इसकी शिकागो लोकेशन अनाउंस हो चुकी है। इसके साथ ही जो फुल गियर पेपर व्यू होने वाला है वो होने वाला है छः नवंबर को, और इसकी जो लोकेशन है वो होने वाली है सेंट लुइस। तो यहाँ पर ये दो बड़े पेपर व्यू जो कि AEW के हैं वो यहाँ पर ऑफिशियली अनाउंस कर दिए गए हैं अलग अलग सिटीज़ से, जो कि इनकी लोकेशन भी यहाँ पर रिवील हो चुकी है। अगली अपडेट की बात करें जो कि गाइस यहाँ पर Hikaru Shida के बारे में, तो कल जैसे कि डबल और नथिंग के अंदर यहाँ पर वो अपनी चैंपियनशिप को हार गई और जो ब्रिट बेकर हैं वो यहाँ पर न्यू चैंपियन बन चुके हैं। तो इसके बाद जो Hikaru Shida का है वो यहाँ पर रिएक्शन निकल के आता है, जहाँ पर उन्होंने इस फोटो को यहाँ पर डाला और यहाँ पर उन्होंने एक ट्वीट किया जहाँ पर उन्होंने लिखा it was a honour to be the champ in the world wide hard time, I don't feel I was unlucky at all, I appreciate all of you to support me long time, thank you so much, but God this is hard. तो यहाँ पर उन्होंने फैंस को thank you बोला कि इस हार्ड टाइम में उन्होंने सपोर्ट करा उनको काफ़ी है ना। तो इस तरीके से यहाँ पर जो Hikaru Shida का रिएक्शन निकल के आया और Hikaru Shida का बोल सकते हो जो टाइटल रेन था काफ़ी है ना सही था। और अब देखना होगा जो यहाँ पर उनकी जो इतनी बड़ी सुपरस्टार हैं ब्रिट बेकर वो यहाँ पर चैंपियन बनी है, तो उनका यहाँ पर ये वाला टाइटल रन कैसा जाता है। अगली अपडेट की बात करें जो कि गाइस यहाँ पर Ryback के बारे में, तो Ryback का यहाँ पर लग रहा था कि यहाँ पर वो AEW के डबल और नथिंग के अंदर अपना डेब्यू कर सकते हैं और Ryback इसी तरीके से यहाँ पर कुछ टीज कर रहे थे। सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हो उन्होंने इस फोटो को डाला था जहाँ पर ऐसा लग रहा है कि वो अपनी बॉडी के ऊपर काफ़ी ना काम कर रहे हैं। देख सकते हो काफ़ी ना उनकी बॉडी वॉडी सही दिखाई दे रही है और उसकी जो लोकेशन है इस फोटो को उन्होंने डाला है वो यहाँ पर है डेली प्लेस। तो डेली प्लेस आपको पता है यहाँ पर जैक्सनविल के अंदर जहाँ पर अभी AEW अपनी शोज करा रही है, तो इसको लेके उन्होंने यहाँ पर टीज करा था। उसके अलावा उन्होंने यहाँ पर इस वीडियो को डाला था जहाँ पर जो कसिनो बैटल रॉयल का हम देखते हैं ना, ऐसा कुछ लॉटरी वगैरह निकाल ली जाती है, तो इस वीडियो को भी उन्होंने यहाँ पर डाला था। तो इस तरीके से यहाँ पर Ryback को टीज कर रहे थे कि शायद वो अपना AEW के अंदर डेब्यू कर सकते हैं, लेकिन डबल और नथिंग के अंदर तो ये चीज़ हमें देखने को मिली नहीं। हो सकता है डबल और नथिंग के बाद जो पहला डायनामाइट का एपिसोड आने वाला है उसके अंदर हमें Ryback का डेब्यू देखने को मिल जाए। बाकी देखते हैं पहला एपिसोड आएगा जो कि फ्राइडे को होने वाला है, तो वहां पर हमें क्या देखने को मिलता है। अगली अपडेट के बारे में बात करें जो कि गाइस यहाँ पर Becky Lynch के बारे में, तो Becky Lynch की यहाँ पर अभी कुछ रिसेंटली फोटो निकल के आई है जहाँ पर Seth Rollins ने इस फोटो को यहाँ पर पोस्ट करा था, जहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर कुछ ग्रुप है यहाँ पर जहाँ पर Seth Rollins और Becky Lynch भी हमें देखने को मिल रहे हैं। और Becky Lynch का अगर आप यहाँ पर देखो तो कह सकते हो उनकी जो शेप है वो यहाँ पर काफ़ी सही दिखाई दे रही है। अब इसमें हम ज़्यादा तो बहुत कुछ नहीं बोल सकते कि बहुत सही Becky Lynch यहाँ पर दिखाई दे रही है, पहले से तो थोड़ी मुझे वीक लग रही हैं, लेकिन फिर भी ऐसा लग रहा है कि Becky Lynch पहले से तो काफ़ी ज़्यादा सही हो चुकी हैं। बॉडी के ऊपर उन्होंने यहाँ पर काम करा है तो Becky Lynch फिर से अपनी शेप में आ रही हैं। और जैसे कि काफ़ी सारे जो फैंस हैं वो वेट कर रहे हैं कि Becky Lynch यहाँ पर कब आएंगी, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि समर स्लैम के आसपास शायद Becky Lynch का रिटर्न हो जाएगा। बाकी ये कुछ फोटोज़ वगैरह निकल के आई थी Becky Lynch की, तो फिर देखते हैं समर स्लैम के आसपास तक Becky Lynch का रिटर्न यहाँ पर होता है या फिर नहीं। अगली अपडेट के बात करें जो कि यहाँ पर Drew McIntyre के बारे में और ओकाडा के बारे में, यानी कि काजुचिका ओकाडा के बारे में। तो जैसे कि मैंने आपको बता दिया कि WWE की अभी रिसेंटली यहाँ पर बातचीत चल रही है एनजेपीडब्ल्यू के साथ, कि यहाँ पर वो आपस में एक पार्टनरशिप कर सकते हैं। तो Drew McIntyre का मैंने आपको बता दिया कि किस तरीके से यहाँ पर उन्होंने एक ट्वीट किया था जिसमें जो पूरा एक नेम बनना था वो यहाँ पर ओकाडा का बनना था। और वापस से यहाँ पर ड्रू मैकिंटायर ने एक फिर से यहाँ पर टीज करा है ओकाडा को, जहाँ पर उन्होंने एक ट्वीट किया और जहाँ पर उन्होंने इस चीज़ का स्क्रीनशॉट यहाँ पर डाला है, जहाँ पर उन्होंने यहाँ पर लिखा would you look at that finally followed by the T Mobile Center. तो यहाँ पर वो इस ट्वीट के जरिए और इस स्क्रीनशॉट के जरिए ये दिखाना चाह रहे हैं कि उनको यहाँ पर टी मोबाइल सेंटर है जो कि एक एरिना है, उसने यहाँ पर फॉलो कर लिया है। लेकिन उसके ऊपर यहाँ पर आपको एक नेम दिखाई दे रहा है जो कि है काजुचिका ओकाडा का, रेन मेकर का। तो यहाँ पर देखो टी मोबाइल सेंटर को उन्होंने यहाँ पर दिखाया ज़रूर है, उसके बारे में वो बता रहे हैं कि इसने मुझे फॉलो कर लिया है, लेकिन उनका जो मेन मुद्दा है, जो मेन फोकस है वो यहाँ पर काजुचिका ओकाडा के ऊपर ही है कि काजुचिका ओकाडा ने यहाँ पर ड्रू मैकिंटायर को फॉलो करके रखा है। और बाद में मैंने चेक भी करा था तो यहाँ पर ओकाडा ने फॉलो करके रखा है ड्रू मैकिंटायर को। तो इस तरीके से यहाँ पर ड्रू मैकिंटायर बार बार कह सकते हो मज़े ले रहे हैं फैन से और ओकाडा वगैरह से। और पता नहीं यहाँ पर जो एन जी पी डब्ल्यू की और WWE की पार्टनरशिप यहाँ पर होने वाली है या फिर नहीं होने वाली, लेकिन सुपरस्टार इस तरीके से कुछ अपना कह सकते हो रिएक्शन दे रहे हैं और इस तरीके से यहाँ पर फैन से मज़े ले रहे हैं। बाकी आपको क्या लगता है इसके बारे में, आपको क्या लग रहा है कि यहाँ पर N J P W W W की पार्टनरशिप होगी या फिर नहीं, और अगर होती है तो क्या आप देखना चाहोगे यहाँ पर Drew McIntyre versus Kazuchika Okada का मैच? इसके बारे में नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। और यहाँ पर पार्टनरशिप से बात चल रही है और एन जी पी डब्ल्यू और WWE की बात ही चल रही है, तो यहाँ पर टामा टोंगा आपको पता है एन जी पी डब्ल्यू के एक सुपरस्टार हैं, उन्होंने भी यहाँ पर एक ट्वीट किया था और इसके साथ ही इस ट्वीट को उन्होंने स्क्रीनशॉट इसका अपने Instagram I D के ऊपर भी डाला था, जहाँ पर उन्होंने यहाँ पर लिखा है Bullet Club versus Bloodline. तो आपको पता ही यहाँ पर बुलेट क्लब और ब्लड लाइन यहाँ पर कौन है, बुलेट क्लब यहाँ पर एन जी पी डब्ल्यू का ग्रुप है और ब्लड लाइन यहाँ पर कौन है, रोमन रेंस का जो फैक्शन है यानी कि ऊसोज उनके साथ हैं, तो उनको ब्लड लाइन यहाँ पर बोला जाता है। तो टामा टोंगा इस तरीके से भी यहाँ पर कोई टीज कर रहे हैं, जैसे कि मैं आपको बता ही रहा हूँ पार्टनरशिप की यहाँ पर बातें चल रही हैं, तो काफ़ी सारे सुपरस्टार कह सकते हो फैन से भी मज़े ले रहे हैं और ऐसे मैचेस को बना बना के कह सकते हो वो मज़े ही ले रहे हैं। बाकी हमें तो पता नहीं है कि यहाँ पर इनकी पार्टनरशिप हो रही है या फिर नहीं हो रही है, लेकिन जिस तरीके से कुछ बातें निकल के आ रही हैं, रूमर्स निकल के आ रहे हैं, न्यूज़ निकल के आ रही है, तो सुपरस्टार भी इस चीज़ के ऊपर रिएक्ट कर रहे हैं और अपने अपने यहाँ पर वो मैचेस बता रहे हैं। तो टामा टोंगा या फिर मैं बात करूँ Bullet Club Vs Bloodline की, तो कह सकते हो यहाँ पर ये एक अच्छा मैच हो सकता है, क्योंकि पास्ट में हमने देखा है 2018 के टाइम पे शायद टामा टोंगा और रोमन रेंस की यहाँ पर ट्विटर के ऊपर काफ़ी कुछ वॉर चली थी, और अगर अब यहाँ पर पार्टनरशिप होती है तो इनका मैच देखने में काफ़ी ज़्यादा मज़ा आएगा। इसके बारे में भी आप मुझे बताना क्या आप यहाँ पर Bullet Club Vs Bloodline का मैच देखना चाहेंगे या फिर नहीं। अगली अपडेट के बारे में बात करें जो कि गाइस यहाँ पर Young Bucks and Seth Rollins के बारे में। अब अपडेट तो यहाँ पर ये नहीं है, लेकिन एक चीज़ मैंने यहाँ पर नोटिस करी जो कि मुझे लगा आपके साथ ज़रूर यहाँ पर शेयर करनी चाहिए। तो आपने कल का डबल और नथिंग देखा होगा, तो वहाँ पर जो मैच हमने देखा था Young Bucks versus Jon Moxley and Eddie Kingston के बीच में, तो मैच की यहाँ पर मैं बात नहीं कर रहा, मैच तो यहाँ पर अच्छा हुआ था, लेकिन यहाँ पर जो यंग बक्स जो यहाँ पर रिंग गियर पहन के आए थे, जो कि यहाँ पर कपड़े पहन के आए थे, वो आप यहाँ पर देख सकते हो इस तरीके से, इस तरीके के यहाँ पर कुछ कपड़े थे और ये मुझे कुछ सिमिलर लग रहे थे जो कि अभी हमने देखा था ना सेथ रॉलिंग बैकलेस के अंदर जो अपना कह सकते हो सूट पहन के आए थे, जो कि हमने देखा था ऐसा लग रहा था समर स्लैम वाली थीम इस तरीके का उन्होंने कुछ यहाँ पर सूट पहना है। तो मुझे इस तरीके का इन, इनका जो सूट है वो मिलता जुलता लग रहा था। और पहले भी हमने देखा यहाँ पर जो Seth Rollins की जो जैकेट है, कितनी भी जैकेट की हम उनकी बात करें तो वो यंग बक्स यहाँ पर पहन के आ चुके हैं। अब पता नहीं है Seth Rollins की यहाँ पर वो जैकेट है, लेकिन काफ़ी मिलती जुलती है। और वापस से यहाँ पर जो यंग बक्स हैं वो इस तरीके से यहाँ पर पहन के आए जैकेट यहाँ पर Seth Rollins की। तो पता नहीं चल रहा यहाँ पर जो यंग बक्स हैं वो इस चीज़ को यहाँ पर जानबूझ के कर रहे हैं या फिर मतलब क्या इंटेंशन है यहाँ पर AEW की, वो तो यहाँ पर समझ में आ नहीं रही। लेकिन मुझे यहाँ पर ऐसा लगा। वैसे बताना इसके बारे में आपका क्या कहना है कि आपको भी यहाँ पर यंग बक्स और Seth Rollins के जो कपड़े हैं वो यहाँ पर मिलते जुलते लग रहे हैं या फिर नहीं, और क्या लग रहा है यंग बक्स इस चीज़ को जानबूझ के कर रहे हैं या फिर मतलब अचानक से यहाँ पर ये कह सकते हो एक इत्तेफाक है इस वजह से यहाँ पर ये चीज़ें हो रही हैं। अगली अपडेट की बात करें जो कि यहाँ पर कल होने वाली एनएक्सटी के बारे में, तो कल यहाँ पर एनएक्सटी का एपिसोड आने वाला है और दो मैचेज यहाँ पर अनाउंस है, जो कि सबसे पहला मैच हमें देखने को मिलने वाला है वो होने वाला है टैग टीम चैंपियनशिप के लिए, जो कि यहाँ पर एम एस के अपनी चैंपियनशिप को डिफेंड करेंगे यहाँ पर लेगेडो डेल फैंटाज्मा के सामने। तो ये मैच यहाँ पर होने वाला है। इसके साथ ही एक नंबर वन कंटेंडर का मैच होने वाला है, जहाँ पर जो जॉनी गार्गेनो, काइल ओ'राइली और यहाँ पर पीट डन है वो यहाँ पर एक ट्रिपल थ्रेट मैच इनका होने वाला है। और यहाँ पर इस मैच का जो भी विनर निकलेगा वो कैरियन क्रॉस को फेस करेगा आने वाले पेपर व्यू के अंदर, जो कि यहाँ पर होने वाला है इन योर हाउस। तो यहाँ पर ये ट्रिपल थ्रेट मैच यहाँ पर अनाउंस है कल की एनएक्सटी के लिए। और यहाँ पर ये कमर्शियल फ्री होने वाला है, यानी कि इस मैच के चलते कोई भी ऐड नहीं आएगा, कोई भी कमर्शियल नहीं आएगा। अब हो सकता है इंडिया के अंदर हम देखें तो इंडिया के अंदर हमारे ऐड वगैरह चला दें, लेकिन वहाँ पर यूएसए के अंदर इस मैच को कमर्शियल फ्री रखा गया है। तो समझ सकते हो कितना बड़ा मैच यहाँ पर ये है, इस वजह से इसको कमर्शियल फ्री कर दिया है कि आराम से जो फैंस है वो इस मैच का मज़ा उठाएं। और बाकी देखते हैं ट्रिपल थ्रेट मैच हमें कैसा देखने को मिलता है। और मुझे यहाँ पर लग रहा है कि इस मैच को यहाँ पर जॉनी गार्गेनो जीत सकते हैं। बाकी देखते हैं कल के एनएक्सटी के एपिसोड में इस मैच का विनर कौन निकल के आता है। तो बस कमेंट करके बताना कि आपका क्या कहना है, क्या लगता है कैरियन क्रॉस का अगला अपोनेंट यहाँ पर कौन होगा, क्या कहना है यंग बक्स Seth Rollins के बारे में, जो भी कहना है इन सारी अपडेट्स के बारे में नीचे कमेंट करके जरूर बताना। साथ ही गाइस इस वीडियो को लाइक किए बिना कहीं नहीं आना, इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना और साथ ही शेयर भी कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। जो भी चैनल पर नया पहली बार वीडियो देख रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही उस बेल आइकन को दबा लेना जिससे आपको आने वाली वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो गाइस फिर तब तक के लिए ध्यान रखें अपना, अपने परिवार का। तब तक के लिए मैं कहता हूँ गुड बाय।